अब आप लोगों क्या करना है कि माइनस पहले मेंने आगे भी करवाई थे थोड़ी और प्रेक्टिस करने थोड़ी अलग है जो आपको सीखने है 50 15-36 तो आप लोगों क्या करना है जिरो में से कभी 6 माइनस होते नहीं है तो हमें क्या करना है 5 के पर 4 जो भी नंबस दिये इसमें एक कम करना और 0 है तो 10, 1 है तो 11, 2 है तो 12 ऐसे मैंने पहले भी काफी बार समझाया है इसलिए आप लोगों को यह अब अब बता होगा तो 5 के पर 4 और 0 के पर 10 अब 10 में से आप लोगों को 6 माइनस करने है तो 4 हो जाएगा और 4 में से 3 माइनस करने है तो 1 हो जाएगा तो 1 पर 40 उसका आंसर होगा 57 minus 28 अब 7 में से 8 minus होते नहीं है तो हमें क्या करना है 5 पर 4 लिखने है और 7 पर 17 लिखने है तो 17 में से 8 minus हो जाएगे तो 9 होगा और 4 में से 2 minus हो जाएगा तो 2 होगा तो 29 उसका answer होगा 83 minus 75 3 में से 5 minus होगे नहीं तो 8 पर 7 लिखने हैं और 3 पर 13 13 में से 5 minus हो जाएगे तो 8 और 7 में से 7 minus हो जाएगे तो 0 तो 0,8 उसका answer है 86 minus 39 अब 6 में से 9 minus होगे नहीं तो 8 पर 7 और 6 पर 16 16 में से 9 minus 7 और 7 में से 3 minus हो जाएगे 4 47 उसका answer होगा 54 minus 16 4 में से 6 minus नहीं होगे 5 पर 4 लिखना है और 4 के पर 14 14 में से 6 minus हो जाएगे तो 8 और 5 के पर 4 4 में से 1 minus हो जाएगे तो 3 तो 38 उसका answer होगा 76 minus 27 6 के पर 16 और 7 के पर 6 अब 16 में से 7 आप लोगों को minus करने हैं तो 9 हो जाएगा 6 में से 2 minus हो जाएगे तो 4 49 उसका answer होगा 48 में से 9 minus नहीं होगे तो 4 के पर 3 लिखना है और 8 के पर 18 18 में से 9 minus हो जाएगे तो 9 और 3 में से 1 minus हो जाएगे तो 2 29 उसका answer होगा 37 minus 3 अब 7 में से 3 minus होगे तो 4 और 3 में से minus कुछ कहें नहीं नीचे तो 3 का 3 लिखना होगे 34 उसका answer होगे तो इस तरह हमें पूरे ये सारे subscription complete in notebook में लिखने है और workbook में भी complete करने है ओके, thank you